नमस्कार समाचा टूड़े देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूँ नकुल चित्रुवेदी आपका अपना खास करक्रम स्पेशल रिपोर्ट लेकर स्पेशल रिपोर्ट का सीधा सा मतलब है इस खबर में जान है जी हाँ एक जानदार खबर समाचा टूड़े अब आपको दिखाने जा रहा है जल्दी उत्रप्रदेश उत्राखर्ण में विधानसरबद चुनाव होने वाले हैं तमाम दावेदारों ने अपनी तयारी पूरी कर ली है पार्टियां भी प्रत्याशि के नामों का एलान करेंगे उसके बाद प्रत्याशी अपना चुनाव परचार शुरू करेंगे लेकिन आज हम आपको मिलवाएंगे एक ऐसे कथित नेता से जो इसने खुद को अपने आप में ही प्रत्याशी माल लिया है और अपना चुनाओं प्रचार भी शुरू कर दिया है उसने एक पार्टी दफ्तर भी खोल लिया है वो भी सरकारी भवन में जिस सरकारी भवन में किसी के लिए काम होता है जनता के लिए काम होता है एक गाउं के विकास के लिए काम होता है उस सरकारी भवन में उस्तर प्रत्याशी ने अपना दफ्तर खोड़ लिया और वहाँ पर दावतों का दौर भी चल रहा है वो बनना चाहता है विधायक वो दिखाता है प्रशाशन को ठेंगा वो देता है बीडियो को धमकी कानून से नहीं डरता वो उसने नहीं माना अफसर का आदिश सरकार पर भारी रालोट का तता कतित नेता सरकारी भवन को उसने बना लिया है दफ्तर उसने अफसर को धमकाया मुख्यमंत्री जी दबंग कतित नेता से अफसर को बचाओ बड़ा सवाल विधायक बन गया तो क्या करेगा वो ब्लाग प्रमूख बेगम के दम पर वो कर रहा है दबंग गई उसे गुरूर है अपनी बेगम के रुद्बे पर जयन सहब क्या यही था चौदरी सहब का ख्वाब जयन सहब क्या आप भी बनना चाहते हैं गुंडों के सरताज जयन सहब क्या गुंडों के दम पर पूरा होगा यूपी फटाय का ख्वाब जी हाँ यह जणाब है राजनीति को शत्रंज का वो पिटा हुआ मोहरा जिसे बस्पा ने प्रत्याशी बनाने के बाद बहार का रास्ता दिखा दिया था और आप इन्होंने ठामा है रालोध कदामन यानि की राष्ट्रिय लोग दल कदामन राश्ट्रिय लोग दल ने इने प्रत्याशी नहीं बनाया लेकिन इनोंने खुद को प्रत्याशी मान लिया और जगा जगा अपने पोस्ट चस्पा कर दिये हमने यानि कि आपके अपने चैनल समाचा टूड़े की टीम ने जब इनसे जानने की कोशिश की कि आखिर भाईया ये तो बताईए कि आपको प्रत्याशी बनाय किसने हैं तो इनके समर्थकों ने समाचा टूड़े की टीम के साथ बत्तमीजी भी की और देख लेनी की धम की विदी हम आपको दिखाएंगे इस स्पेशल रिपोर्ट की ज़रिये इस तताकति निता की पूरी कहानी आपे रिपोर्ट देखिए अभी तो रिष्टे की सुक्बुगाहट शुरू हुई हुई थी शादी की तारीख भी तैरे ही हुई थी दुलहन का तो पता था लेकिन दूले के नाम पर अभी विचार चल रहा था दावेदार कई थे इसलिए फैसला सोच समझ कर लेना था उधर दूलहा बनने के ख्वाइश मंदों के बन मंदिर में शादी के लड़ू फूटने लगे लड़ू फूटना स्वावाविक था लेकिन एक दूले मिया कुछ जादा ही जोश में आ गए शादी का कार्ड छपवा दिया दूलह दूलहन दोनों के नाम लिख दिये भी कोई ऐसी फिल्म बनी हो जहां दूलहन की रजावंदी और शादी की तारीक तैह हुए बिना दूलह साथ फेरेले ने पहुंच गया हो रील लाइफ में भले ही ऐसा देखने को डा मिला हो लेकिन रियल लाइफ में ऐसा जब गजब नजारा जरूर देखने को मिल रहा है रियल लाइफ को ये नजारा देखने को मिला मुजब फनगर के चर्थावल विधानसबद छेत्र में यहां दूलहन थी विधानसबद चुनाव का टिकट और दूलहा है सलमान जैदी जबकि उनकी पालिटी राष्ट्रिय लोगदल है दूलहन के मातपिता अभी राष्ट्रिय लोगदल ने विधानसबद चुनाव के लिए प्रत्याशियों के नाम का एलान भी नहीं किया है कौन कहां से चुनाव लड़ेगा किसी को नहीं पता हर विधानसबद सीट पर टिकट के कई दावेदार हैं लेहाजा टिकट किसे द पड़ेगी इसलिए जैदी गोडी चड़कर बरात लेकर निकल ही पड़े और जगा जगा आपने नाम के पोश्टर भी चस्पा कर दिये जैदी साहब ने पूरे चर्थावल विधानसबद छेत्र में ये मुनाद पिटवा दी है कि दूलहे वही होंगे टिकट लेकर मर्थकों से अपने पोश्टर चस्पा करवा दिये वो भी एक पक्वाडा पहले से ही पोश्टरों में सबसे उपर बाबा सहाव भीम्राव अंबिडगर के साथ साथ बड़े चौधरी चोटे चौधरी और पाइटी के इवराज की तस्वीर भी लगा दी गई साथ में अप उचे निनल के सामने वाला बटन दबा कर बारी मतों से विजई बनाएं सियासत के अखाड़े से बड़े से बड़े महारतियों ने कभी ऐसा नहीं किया होगा दुलहन का हाथ पकड़ने को लेकर हर कोई आश्वस्त रहता है और दावे भी करता है लेकिन जब तक इसका अप रतावल से अपना दूला बनाया था दूला बनते ही जैदी मारे खुशी के फूले नहीं समय थे जैदी घोड़ी चड़ चुके थे और धूमधाम से अपनी बारात निकालने की तयारी कर रहे थे लेकिन सियासत में किस के साथ क्या हो जाए यह कोई नहीं जानता कुछ ऐसा जैदी सहाब के साथ भी हुआ दूला बनकर घोड़ी पर चड़कर मीठे मीठे ख़ाब दिखाकर बीएसपी ने अचानक से उनका टिकट काटकर उन्हें घोड़ी से उतार दिया तब जैदी सहाब को बहुत सब्मा पहुंचा था इसलिए इस बार जैदी सहाब ने खुद को दूला बनाया जाने के लिए पार्टी की घोशड़ा का इंतजार नहीं किया और खुद से ही खुद को दूला घोशड़ कर घोड़ी पर बैठ कर बारात निकालने के तयारी कर प्रचार भी करना शुरू कर दिया प्रचार भी करना शुरू कर दिया सरकारी भवन में अपना दफ्तर बना लिया और सी दफ्तर में दावतों का दौर भी चला और प्रचार अभ्यान की शुरूआद भी हो गई ये रिपोर्ट देखें इस बारे में अलकमान से बात भी हो चुकी है बस घूशना होनी बाकी रह गई है एक बार टिकट की बरमाला उनके गले में डल गई तो फिर जीत की माला भी वो पहन ही लेंगे इसलिए अभी से ही शादी की शेहनाईयां बजाने लग गए हैं सलमान का एक समर्थक तो यहां तक कह देता है कि 22 तारीक को उनका टिकट फाइनल हो जाएगा ऐसे में बड़ा सवाल है कि समर्थक को कैसे पता चला कि 22 तारीक को सलमान जादी का टिकट फाइनल होने वाला है